हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आपने कई बार मेथी का पराठा तो बनाया ही होगा, लेकिन आज हम बिल्कुल अलग तरीके से मेथी का पराठा बनाएंगे जो 10 गुना स्वादिष्ट, 10 गुना सॉफ्ट और डबल हेल्दी है। और इसी के साथ हम चटपटी मिर्ची फ्राई भी बनाएंगे जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए फिर recipe को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें 200 ग्राम मेथी लेना है। इसे हमने साफ़ करके धोकर कट कर लिया है। अब पैन में हमें लेना है एक चम्मच तेल और इसमें हमें ये मेथी डालना है और इसे ड्राई करना है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेथी का पराठा बनाते वक्त आटा थोड़ी देर बाद सॉफ्ट हो जाता है, बहुत गीला हो जाता है, लेकिन अब ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी। और इस तरीके से मेथी को फ्राई करने से ना इसका रियल टेस्ट बहुत अच्छे से उभर कर आता है। तो आप देख सकते हैं सारा मॉइस्चर ड्राई हो चुका है, इसे ठंडा होने देंगे। अब दूसरी तरफ मैंने 2 बड़े कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें एक बड़ा चम्मच डालेंगे हम बेसन, साथ ही 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, लगभग आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, एक मुट्ठी हरा धनिया डालेंगे बारीक कटी हुई, आधा चम्मच डालेंगे हम सफ़ेद तिल और आधा चम्मच काले तिल। अब इसके साथ हम डालेंगे आधा चम्मच अमचूर का पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे काला नमक और स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच डालेंगे हम हल्दी पाउडर और जो हमने मेथी ड्राई करके रखी थी वो डाल देंगे। ये अच्छे से ठंडी होने के बाद डालिए। अब दोस्तों सबसे खास चीज़ हम इसमें डालेंगे जिससे ये methi ke parathe इतने ज़्यादा स्वादिष्ट, सॉफ्ट और बिल्कुल हेल्दी होने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप उबली हुई मूंग की दाल ली है। इसे मैंने सिर्फ नमक और हल्दी डालकर उबाल लिया है। आप बिना नमक डाले भी उबाल सकते हैं, उसके बाद ही आप नमक टेस्ट करके डालिए और अच्छे से इसे मैश करने तक उबाल लेना है। दोस्तों इससे आपकी methi ke parathe इतने ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे जिसके बारे में आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। तो कभी आपने ऐसे पराठे नहीं बनाए हैं ना, तो एक बार मेरे कहने पर बना कर देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। तो अब दोस्तों हमें इसे अच्छे से पहले मिला लेना है और इसके बाद हमें डालना है दही। जी हाँ दोस्तों, इसका आटा हम दही से लगाएंगे। तो दोस्तों ये कितना हेल्दी हो चुका है आप सोच सकते हैं। यहाँ पर हमने मूंग की दाल और दही दोनों इस्तेमाल की है। मूंग की दाल प्रोटीन से भरपूर होती है और दही कैल्शियम से भरपूर। और इस तरीके से आपको आटा लगाना है और ये आटा लगकर तैयार हो चुका है। अब इसे थोड़ी देर बाद भी आप पराठे बनाएंगे ना तो भी ये सॉफ्ट या गीले या चिपचिपे नहीं होंगे। मतलब ये आटा परफेक्टली लग चुका है। इसे हमें 10 मिनट का रेस्ट देना है। तब तक हम इसके लिए चटपटी मिर्ची बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर 15 मिर्च ली है, जो मोटी मिर्च है, तीखी नहीं होती है ये, और इसे हमने बीच से कट कर लिया है।
और अब हम इसे फ्राई करेंगे एक नए अंदाज में। तो दोस्तों, सबसे पहले पैन में हमें लेना है दो बड़े चम्मच तेल। दोस्तों, यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, लेकिन आप यहाँ पर सरसों का तेल भी ले सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे हम ज़ीरा, और मैंने यहाँ पर पीली सरसों ली है जो अचार के लिए इस्तेमाल की जाती है, वो हाफ टेबल स्पून ली है। इसे थोड़ा सा भून लेने के बाद इसमें डालेंगे मिर्ची और इसे फ्राई करेंगे। तो मिर्च को जितनी अच्छे से आप फ्राई करेंगे ना, ये उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो इस पर स्पॉट्स आने तक फ्राई कर ले। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक अभी ही आप डालेंगे ना तो मिर्ची में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने यहाँ पर काला नमक और सफ़ेद नमक डाला है। ये आपके टेस्ट अकॉर्डिंग आप डालिए और इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिए। जैसे इस पर थोड़े से मार्क्स आने लगे तब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक बात ध्यान रखें, पहले मिर्ची को फ्राई कीजिए, उसके बाद मसाले डालिए। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सौंफ का पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे हल्दी पाउडर और यहाँ पर मैंने आमचूर पाउडर हाफ टेबल स्पून लिया है। खटाई इसमें थोड़ी ज़्यादा रखी तभी ये बहुत स्वादिष्ट लगेगी। और सारे मसाले डालने के बाद दोस्तों इसे हमें फ्राई करना है। अब ये इतनी आसान सी मिर्च इतनी ज़बरदस्त लगती है और इसे आप पंद्रह दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। तो ये हमारी mirchi fry बनकर तैयार हो चुकी है। और दोस्तों इसे जब आप बनाएंगे ना, आप मुझे पक्का याद करेंगे, ये इतनी टेस्टी लगती है इस पराठे के साथ या फिर आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए, यह हमारी ये जो मिर्ची है फ्राई होकर रेडी हो चुकी है। तो अब हम फटाफट से बनाते हैं पराठा। तो यहाँ पर देखिए आटा लग चुका है, इसने भी रेस्ट ले लिया है। इसमें से एक बड़ा पेड़ा ले लेंगे और इसे थोड़ा सा बेल लेंगे। बेल लेने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे। यह प्रोसेस हम इसके लिए कर रहे हैं क्योंकि हम लच्छेदार खस्तेदार ये पराठे बना रहे हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसे फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर हमने देखिए सिंपल एक फोल्ड किया, फिर दूसरा फोल्ड किया, लेकिन जब जब आप फोल्ड करें तो हल्का हल्का तेल लगा लें ताकि ये जो पराठा है ना बहुत अच्छे से खुलेगा। और इसी तरीके से सारे फोल्डिंग करके हमें स्क्वायर शेप का पेड़ा बनाना है। और ये देखिए दोस्तों कितने सारे लेयर्स आ चुके हैं। अब इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर हमें इसे बेल लेना है। दोस्तों इसे ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, पतला ही बनाना है, लेकिन उसके बावजूद सारे लेयर्स अलग होंगे और ये बहुत ही खस्तेदार और बहुत ही मज़ेदार पराठा बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए दोस्तों हमने बेल लिया है। अब इसे आयरन के तवे पर हमें सेक लेना है। तो तवे को अच्छे से गर्म कर ले और फिर इसे अलटते पलटते सेक लीजिए। दोस्तों अगर आप यहाँ पर टेम्परेचर डाउन करके सेकेंगे तो पराठा ड्राई हो जाएगा और ये थोड़ा सा सख्त हो जाएगा। तो इसीलिए जब भी आप पराठे सेकें तो हाई टेम्परेचर पर सेकें ताकि ये फटाफट से सिक जाए और इसमें सॉफ्टनेस बनी रहे।
तो ये देखिए, जैसे हम इसे सेक रहे हैं तो कितने अच्छे से पराठा फूल रहा है। और यहाँ पर मैंने देसी घी इस्तेमाल किया है इस पराठे को फ्राई करने के लिए। आप चाहे तो ऑयल या बटर ले सकते हैं, लेकिन घी में बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी शानदार इसमें कलर आ चुका है और कितने मज़ेदार ये पराठे लग रहे हैं। इसी तरीके से हमने सारे पराठे बना लिए हैं और अब आपको दिखाते हैं कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे हम इसे क्रश कर रहे हैं कितने मुलायम बने हैं और सारे लेयर्स देखिए कितने अच्छे से खुल रहे हैं। आप सोच सकते हैं कि पराठा कितना ज़बरदस्त बना है। तो दोस्तों, क्या आपने इस तरीके से पराठा बनाया है? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसमें जो हमने मूंग दाल डाली है, जो मेथी और जो हमने दही डाली है, इससे ये डबल हेल्दी तो बनेगा ही बनेगा, साथ ही बहुत स्वादिष्ट। तो इसके साथ हमने जो फ्राई करके मिर्ची रखी है ना, वो आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही मज़ेदार लगता है दोस्तों। और इसके साथ मैंने थोड़ा सा बटर भी लिया है, वैसे आप इसे स्किप कर सकते हैं। बटर के साथ ये मिर्च के साथ ये पराठे का मज़ा लीजिए दोस्तों, बहुत ही शानदार आता है। और अगर आप कहीं दूर के सफ़र में जा रहे हैं तो इसे पक्का बनाइएगा, आपके सफ़र का मज़ा ना दुगना हो जाएगा। तो कैसे लगी आज की ये नई पराठे की recipe मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और ऐसी ही नई रेसिपीज़ देखने के लिए Nilu's kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।